विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर संगीता नागरवाल, गवर्नमेंट कॉलेज बांदीकुई से। पिछले वीडियोस में हमने भक्ति आंदोलन के बारे में चर्चा करी थी और भक्ति आंदोलन के बारे में चर्चा करते हुए हमने कबीर, मीरा और गुरु नानक जैसे भक्ति संतों के बारे में आपको बताया था। आज हम इसी श्रृंखला को जारी रखते हुए संत दादू दयाल के बारे में चर्चा करेंगे। संत दादू दयाल जो सोलहवीं शताब्दी में राजस्थान के महान संत थे, जिनका जन्म गुजरात प्रांत के अहमदाबाद नगर में विक्रम संवत 1601 ईस्वी में फाल्गुन शुक्ल अष्टमी बृहस्पतिवार को माना जाता है। इनकी जाति के विषय में विभिन्न मत हैं। आचार्य क्षिति मोहन सेन एवं पंडित मोतीलाल मेनारिया इन्हें मुसलमान, सुधाकर त्रिवेदी इन्हें मोची, Mohsin Fani Wilson, doctor R, doctor Pitambar Barwal आदि इन्हें गुनिया बताते हैं, जबकि दादूपंथी इनकी कुछ भी जाति न बताकर इन्हें लोधी राम नामक नागर ब्राह्मण द्वारा पोषित मानते हैं। दादू जी के शिष्य जन गोपाल ने उनके जीवन चरित्र को लिखते समय यह बताया है कि जब उनके दर्शनों के लिए सतत भीड़ इकट्ठी होने लग गई थी तो उनसे मुक्त होने के लिए वे दुनिया का काम करने लगे। अतः संभव है कि यह जाति से दुनिया ही होंगे, जैसा कि इनके एक अन्य शिष्य रजब जी के कथन से भी ज्ञात होता है। दादू जी जब सात वर्ष के हुए, तब इनके नाना सुखदेव ने संवत 1608 ईस्वी में फाल्गुन शुक्ला पंचमी को बड़नगर नामक स्थान पर इनका विवाह करवा दिया। इसके बाद जब वे ग्यारह वर्ष के थे तो बुड्ढन या ब्रह्मानंद नामक महात्मा ने उनको उपदेश दिया। गुरु से मिलने के पश्चात दादू जी चिंतन, मनन और साधना में लग गए। अठारह वर्ष की अवस्था में दादू जी अहमदाबाद से चलकर आबू सिरोही होते हुए करडाला पहुँचे, जहाँ छः वर्ष तक आत्म साक्षात के लिए इन्होंने कठोर साधना की। इसके बाद 1625 ईस्वी में ये सांभर आ गए, जहाँ इन्होंने दुनिया का कार्य करना प्रारंभ कर दिया। यहीं पर सबसे पहले दादू जी ने अपने शिष्यों को प्रकट करना शुरू किया। इन्होंने अपने उपदेशों में हिंदू एवं मुसलमानों के धार्मिक अंधविश्वासों का खंडन करना आरंभ कर दिया। अतः इनके विचारों का विरोध हुआ तथा सामर के काजी द्वारा इन्हें नाना प्रकार के कष्ट भुगतने पड़े। लेकिन दादू जी अपनी विचारधारा के साथ आगे बढ़ते गए। उनका सामर का पाँच छः वर्ष का निवास इसी रूप में चलता रहा। इस अवधि में इनके काफ़ी शिष्य हो गए थे और एक प्रकार से इस पंथ का आरंभ सांभर से ही हो गया। सांभर में ही 1632 में इनके गरीबदास नामक पुत्र का जन्म हुआ। इसके बाद इनके एक पुत्र मिस्किल दास और दो पुत्रियाँ शोभा कुमारी और रूप कंवरी और हुई। 1632 की फाल्गुन शुक्ला तेरह को दादू जी अपने 25 शिष्यों सहित आमेर आ गए, जहाँ चौदह वर्ष तक ये रहे। इस अवधि में इनकी ख्याति काफ़ी फैल चुकी थी। संवत 1642 में इनकी अकबर से फतेहपुर सीकरी में भेंट हुई तथा लगभग 40 दिन तक धार्मिक विचार विमर्श के फलस्वरूप अकबर इनके विचारों से काफ़ी प्रभावित हुए। कहा जाता है कि अकबर ने इन्हीं से प्रभावित होकर गोवध पर रोक लगा दी थी। यहाँ से लौटने के बाद दादू पुनः आमेर आ गए और संवत 1650 से सोलह उनसठ तक ये जयपुर तथा मारवाड़ आदि राज्यों में विचरते हुए उपदेश देते रहे। अंत में संवत सोलह सौ उनसठ में ये नारायणा आ गए, जहाँ इनका अंतिम समय व्यतीत हुआ। नारायणा जो जयपुर में है। नारायणा में ही ईश्वर चिंतन करते हुए इनका संवत 1660 ईस्वी ज्येष्ठ कृष्णा अष्टमी शनिवार को देहांत हो गया और दादू जी के निर्देशानुसार इनका पार्थिव शरीर मीराना की पहाड़ी की एक खो में रख दिया गया। दादूपंथी लोग इसे बहुत ही पवित्र स्थान मानते हैं। ये था इनका प्रारंभिक जीवन। अब आइए हम इनकी शिक्षाओं के बारे में बात करें। तो राजस्थान के हस्तलिखित ग्रंथ भंडारों में दादू जी की वाणी की प्रतियाँ बड़ी संख्या में उपलब्ध होती हैं। इनके अध्ययन से हम दादू के भाव, विचार और सिद्धांतों की जानकारी प्राप्त करते हैं।
अब इनके शिक्षाओं पर चर्चा करते हुए हम सबसे पहले इनकी शिक्षाओं का दार्शनिक पक्ष देखेंगे। तो दादू जी ने भी अपने संतों की तरह ब्रह्म, जीव, माया, मन, जगत, मोक्ष इत्यादि पर अपने विचार सरल व साधारण भाषा में व्यक्त किए हैं, जिससे रहस्यमय सिद्धांतों को अनपढ़ और साधारण ज्ञान वाले व्यक्ति भी आसानी से समझ सकें। ब्रह्मा का लक्षण बताते हुए कहते हैं कि परमेश्वर परम ब्रह्म स्वभू परम प्रभाव परम प्रभाव रूप निराकार परम ज्योति रूप माया से प्रे क्रिया रहित सुस्थिर सदा एक रस है। निराकार होने से उसके हाथ पैर सिर और मुख नहीं है, फिर भी वह सब कुछ देखता सुनता है। इसी संबंध में वे कहते हैं, सभी दिशाएँ उसका मुख है, सभी दिशाएँ उसके कान, सभी दिशाएँ उसके नेत्र, सभी दिशाएँ उसके चरण हैं और सभी दिशाएँ उसके शीश हैं। वे सभी दिशाओं से नाना रूपों में परिव्याप्त है और उसके सभी अंग समस्त दिशाओं में फंसे हुए हैं। दादू जी के अनुसार वह दयालु सर्वत्र समाया हुआ है, रोम रोम में रमा हुआ है। मैं जिस ओर दृष्टि डालता हूँ वहीं सृजनहार दिखाई पड़ता है। जिस प्रकार पानी में प्रवेश कर आँखें खोलने पर चारों ओर जल बिंब ही दिखाई देता है, ऐसे ही वह ब्रह्मा सब स्थानों पर विद्यमान है। दादू का ब्रह्म ऐसा है जिसको न हल्का कर सकते हैं न भारी, जिनका न नाप है न तोल, आगा है न पीछा। उसका कहना है कि कितने ही पारखी प्रयत्न करते करते थक गए पर परख न कर सके। यहाँ तक कि ब्रह्म ब्रह्मा, सनकादिक और नारद भी नेति नेति कहते हैं। अब देखिए इनके सर्वशक्तिमत्ता के विचार। ईश्वर को सर्वशक्तिमत्ता का वर्णन भी दादू जी ने अनेक साथियों में किया। इनका कहना है कि ईश्वर यदि चाहे तो कीड़ी को कुंजर और कुंजर को कीड़ी, राई को पर्वत और पर्वत को राई, जल को थल और थल को जल में बदल सकते हैं। सृष्टि का अणु अणु, परमाणु परमाणु उसी ईश्वरीय शक्ति से गतिमान है।
ये फिर कहते हैं, वे प्रभु सब प्रकार से समर्थ है। वह आकाश को धरती और धरती को आकाश में बदल सकते हैं। वह दिन को रात और रात को दिन बनाने में सक्षम है। वह मृतक को जिलाने और जीवित को प्राणहीन बनाने में समर्थ है। प्रभु की शक्ति अपार एवं अवर्णनीय है। आगे वो जीव के बारे में चर्चा करते हुए कहते हैं कि जीव वस्तुतः ब्रह्म का ही एक रूप है, किंतु माया में संलग्न, माया में संलग्न हो जाने के कारण वह ब्रह्म से अत्यंत दूर एवं पृथक हो गया है। यही जीव जब माया के आवरण से मुक्त हो जाता है, तब ब्रह्म रूप हो जाता है। वे कहते हैं कि जैसे जैसे जल में प्रतिबिंब रूप से आकाश विद्यमान है तथा जल की सत्ता आधारभूत व्यापक आकाश में है, अतः जल भी आकाश में है, अतः बाहर भीतर आकाश का जल से संबंध होने पर भी आकाश जल से निर्लिप्त ही रहता है। वैसे ही जीव में शुद्ध चैतन्य प्रतिबिंब रूप से विद्यमान तथा जीव भी आधारभूत शुद्ध चैतन्य के आश्रित है, अतः बाहर भीतर जीव का ब्रह्म से संबंध होने पर भी वह जीव के रूपों से युक्त नहीं होता। दादू जी कहते हैं कि जीव कर्मों के वश में है और ब्रह्म कर्म रहित है, परंतु जब दिल दयाल से मिल जाता है तब कुछ भी अंतर नहीं रहता और आत्मा तथा परमात्मा उसी प्रकार से एक हो जाते हैं जिस प्रकार पाला और पानी एकीभूत हो जाते हैं। जीव की व्याख्या इस दोहे में, इस दोहे की हम कर चुके हैं। ये दोहा है, दादू जल में गगन गगन में जल है, पुनि में दादू जल में गगन गगन में जल है, पुनि वे गगन निराल। ब्रह्म जीव यही विधि रहे, ऐसा भेद विचार। आगे वो अपनी बात को इन शब्दों में व्यक्त करते हैं। जब दिल मिला दयाल सो, जब दिल मिला दयाल सो, तब अंतर कुछ नाही। जो पाता प्राणी को मिला, जो जो पाता प्राणी को मिला, त्यों हरिजन हरि माही। तो जीव की उन्होंने अपने इन शब्दों में व्याख्या की है।
आगे देखिए, वो जीव की व्याख्या करते हुए, जीव की उन्होंने व्याख्या कर दी। इसके बाद वो माया के संबंध में अपने विचार किस तरह से व्यक्त करते हैं। तो दादू के अनुसार आत्मा व परमात्मा के बीच अंतर डालकर दोनों की पृथक प्रतीति और पृथक प्रतीति करने वाली शक्ति ही माया है, जिसके विभिन्न रूपों का विस्तार से वर्णन दादू जी ने अपनी साखियों में किया है। इनका कहना है कि यह माया मिष्ट भाषिणी है। पहले तो झुक झुक कर लोगों के पैर लगती है, फिर दाव पाकर पेट में घुसकर कलेजा निकालकर खा जाती है। वे कहते हैं कि सारा संसार इस माया के चक्कर में फंसा हुआ है। खाते पीते, खेलते सोते, विलास करते वह नष्ट हो रहा है। इस माया रूपी डाकिनी ने न जाने कितने लोगों को काल कवलित कर लिया है। माया विकारों की गठरी है, जिसका आकर्षण प्रबल है कि सहज ही कोई नहीं छोड़ सकता। दादू जी कंचन और कामिनी को माया का प्रतिनिधि मानते हुए कहते हैं कि इसका प्रसार सर्वत्र है और वह सबको किसी न किसी रूप में बंधन में डाले हुए है तथा कोई भी उससे बच नहीं पाया। यहाँ तक कि माया की प्रबलता का लोहा बड़े बड़े सिद्ध मुनि ब्रह्मा, विष्णु, महेश भी स्वीकार करते हैं। आगे वो मन के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हैं। दादू जी के अनुसार यह मन अत्यंत ही चंचल है। इसको वश में रखना अत्यंत दुख साध्य है या दुसाध्य है। शरीर को तो वश में किया जा सकता है, पर मन का निग्रह करना अत्यंत दुष्कर है। यही मन बड़े बड़े ऋषि, मुनि एवं तपस्वियों को भी पथभ्रष्ट कर देता है। दादू जी कांचा व पाका दो रूप में मन को विभाजित करते हुए कहते हैं कि पाका मन निश्चल होकर निरंतर ईश्वर चिंतन में संलग्न रहता है, जबकि काचा मन चारों दिशाओं में घूमता फिरता है। देखिए, इस संदर्भ में इनका दोहा है, पाका मन डोले नहीं, पाका मन डोले नहीं, निश्चल रहे समाए, काचा मन दह दिशि फिरे, चंचल चहु दिश जाए।
आगे वे कहते हैं कि यह मन पतंग की भांति आकाश में अत्यंत चंचल गति से उड़ता है, पर उनका यह भी कहना है कि यदि ईश्वरीय प्रेम के जल में भिगो दिया जाए तो इसकी उड़ान बंद हो जाती है। यानी कि यह मन कागज़ की गुड़ी, यह मन कागज़ की गुड़ी उड़ी चढ़ी आकाश, दादू भीगे प्रेम जल तब आई रहे हम पास। इसके बाद वो जगत पर अपने विचार व्यक्त करते हैं। इस विषय में दादू जी का विचार है कि ईश्वर ही इस जगत का रचयिता है। इसकी रचना उसने लीला अथवा क्रीड़ा के लिए की है और इसका प्रयोजन लोकानुग्रह की भावना है। सृष्टि के क्रम के संबंध में इनका कहना है कि ब्रह्म से ओंकार की उत्पत्ति हुई। ओंकार से पाँच तत्वों पृथ्वी, जल, वायु, आकाश, अग्नि की उत्पत्ति हुई। इन पाँचों तत्वों से घट यानी शरीर का निर्माण हुआ और बहुविध जगत का प्रसार हो गया। दादू जी इस जगत को मिथ्या मानते हुए कहते हैं कि यह असत्य जगत मायाविष्ट जनों को उसी प्रकार सत्य दिखाई पड़ता है जिस प्रकार स्वप्न में सब कुछ प्रत्यक्ष होने पर भी जागने पर कुछ नहीं रहता। उनकी दृष्टि में यह संसार झूठ है। परिवार झूठ, स्त्री झूठ, स्त्री पुरुष झूठ, या कुल और जातियाँ, माता पिता, बंधु, भ्राता सब झूठ, सबके संबंध झूठ, शरीर झूठ, सारे धंधे झूठ और सारे जाल झूठ हैं। एकमात्र परमात्मा परम ब्रह्म सत्य है और उसी की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। आगे वो मोक्ष के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हैं। दादू जी का, दादू जी का मरणोपरांत मोक्ष यानी मुक्ति में विश्वास नहीं था। उनका कहना है कि यदि मरने के पश्चात मुक्ति हो तब तो मरने पर सभी को उस ब्रह्म में मिल जाना चाहिए, किंतु ऐसा नहीं होता। अतः वे जीवन मुक्ति को ही वास्तविक मुक्ति मानते हैं। उनका मत है कि मनुष्य ईश्वरोपासना द्वारा या नामोच्चारण द्वारा मन, इंद्रिय व प्राण का निरोध करता हुआ देह आदि के अभ्यास को सर्वथा नष्ट कर दे और शुद्ध निरंजन आत्मा में अपनी सुरती को अविच्छिन्न रूप से लगा दे, जिससे सर्वदा उस शाश्वत आनंद की अनुभूति होती रहे और किसी भी प्रकार के दुख की प्रतीति न हो। जीते जी इस दशा को प्राप्त करना उनके मत में वास्तविक मुक्ति है। इनका कथन है, इनका यह कथन इस दोहे में स्पष्ट दिखता है। दादू जीवत छूटे देह गुण, दादू जीवत छूटे देह गुण, जीवत मुक्ता होए, जीवत काटे कर्म सब, मुक्ति कहावे सोई। आगे वो कहते हैं कि मुक्ति इसी संसार में और इसी शरीर में प्राप्त हो सकती है। इसके लिए लोकांतर गमन की आवश्यकता नहीं है। मरने पर वे लोकांतर में जाने पर मुक्ति मिलेगी, इस बात को सर्वथा मिथ्या और पाखंड मानते हैं। वे फिर कहते हैं कि जीवितावस्था में हरि ज्ञान द्वारा ब्रह्म का साक्षात करने से जिनके सब भ्रम और अनेक संचित कर्म नष्ट हो जाते हैं, वे ही जीते जी मुक्त होकर ब्रह्म प्राप्ति रूप सदगति को प्राप्त होते हैं। आगे वो सदगुरु के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हैं। दादू के अनुसार उस निराकार एवं सर्वव्यापी ब्रह्म को प्राप्त करने के लिए गुरु ही मार्ग प्रदर्शक होता है और वे ही अपने ज्ञान रूपी नौका द्वारा शिष्य को भवसागर से पार उतारता है। वे गुरु के महत्व को प्रतिपादित करते हुए कहते हैं कि यदि लाखों चंद्रमा और करोड़ों सूरज उदय हो जाएँ तो भी बिना गुरु के अंधकार नहीं जा सकता। वे फिर कहते हैं कि सदगुरु में अपरिमित शक्ति होती है। वे पशु से मनुष्य, मनुष्य से ज्ञानी और ज्ञानी से देवता बना सकता है। देवता से ब्रह्म भी बनाने में वे समर्थ हैं। दादू जी की दृष्टि में सदगुरु का शब्दोपदेश शास्त्रों और धर्म ग्रंथों से भी ऊपर है। उसके उपदेश से उस सन्मार्ग की प्राप्ति हो जाती है जिसे वेद और कुरान भी नहीं बता पाते, तथा जिसका अनुसरण कर ब्रह्म से मिलाप हो जाता है। लेकिन गुरु किस प्रकार का होना चाहिए, इस संबंध में इनके लक्षण बताते हुए कहते हैं कि वो राम रूपी भक्ति रस में मस्त हो और अपने उपदेश द्वारा एक क्षण में ही भव सागर से पार उतार कर प्रभु का दर्शन करा सके, वही सदगुरु है। दादू सतगुरु ऐसा कीजिए, दादू सतगुरु ऐसा कीजिए, राम रस माता, पार उतारे पलक में दर्शन का दाता। ये थे दादू के दार्शनिक विचार। आगे हम चर्चा करेंगे दादू के साधना पक्ष की। ये चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।